मित्रों बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube channel में। मित्रों, साल 2022 का आखिरी व दूसरा सूर्य ग्रहण लग रहा है। ऐसे में इसका शुभ मुहूर्त और कब यह ग्रहण लगेगा, गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानी रखनी होगी, बच्चों, बूढ़ों तथा युवाओं को भी कौन से बातों का ध्यान सूर्य ग्रहण के दौरान रखना चाहिए। मित्रों, यह अक्टूबर में लगने वाला सूर्य ग्रहण विशेष महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि 25 अक्टूबर को यह सूर्य ग्रहण लग रहा है और ठीक इसे एक दिन पहले 24 अक्टूबर को दीपावली का पावन पर्व है। ऐसे में दीपावली के ठीक बाद लगने वाला यह सूर्य ग्रहण कई प्रकार से दुष्प्रभावकारी हो सकता है, शुभ फलकारी हो सकता है। ऐसे में सूर्य ग्रहण का सही समय जानना और इसमें करने वाली उपायों के बारे में जानना और इसमें कौन सी सावधानी आपको बरतनी चाहिए, किस प्रकार से आपके जीवन में धन धान्य की कमी को दूर कर सकता है और किस प्रकार से माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी को प्रसन्न कर सकते हैं, ग्रहण के दौरान आपको कौन से शुभ कार्य करना सबसे उचित होता है और कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि करना वर्जित होता है, इन सभी के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यह वीडियो आपके लिए, आपके घर वालों के लिए और गर्भवती महिलाओं के लिए खासकर महत्वपूर्ण रहेगा। इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें। मित्रों, साल 2022 का आखिरी व दूसरा सूर्य ग्रहण अक्टूबर महीने में लगेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण अमावस्या और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा को लगता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दौरान किसी भी शुभ व मांगलिक कार्य को करने की मनाही होती है। ग्रहण के दौरान सूतक काल भी रहता है। ऐसे में आइए जानते हैं साल का दूसरा व आखिरी सूर्य ग्रहण का समय, सही समय और बरती जाने वाली महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप सूर्य ग्रहण के दौरान कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण को अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। इस दिन पूजा पाठ के अलावा तांत्रिक गतिविधियों से संबंधित कई कार्य किए जाते हैं। वहीं कुछ ऐसे भी उपाय होते हैं जो ग्रहण के दौरान किए जाए तो बड़ी से बड़ी समस्याओं से राहत मिल सकती है। लेकिन इन उपायों के साथ सूर्य ग्रहण काल के कुछ नियम भी होते हैं। मान्यता के अनुसार अगर इसका ध्यान रखा जाए तो जातकों पर सूर्य ग्रहण का अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता है।
आइए जानते हैं इनके बारे में। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण काल के दौरान भोजन बनाने और भोजन खाने से बचना चाहिए। ग्रहण काल के बाद नया भोजन बनाना चाहिए। यदि संभव हो तो ग्रहण के बाद घर में रखा सारा पानी बदल दें, सारा खाना बदल दें। मान्यता के अनुसार ग्रहण के बाद पानी दूषित हो जाता है, इसलिए ग्रहण काल में रखा हुआ पानी या खाना भी नहीं खाना चाहिए। कहते हैं यदि यह सावधानी बरती जाए तो ग्रहण का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। अगर भोजन बनाना बनाकर रखा हो या ग्रहण लगने वाला हो तो उसमें तुलसी का पत्ता या कुश आप अवश्य डाल दें। मान्यता है कि ऐसा करने से ग्रहण का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक ग्रहण काल के 12 घंटे पहले और 12 घंटे बाद तक का समय सूतक काल का होता है। इस दौरान खाने पीने से बचना चाहिए। हालांकि बच्चे, बूढ़े, बीमार और गर्भवती महिलाएं ग्रहण के 4 घंटे पहले तक और भोजन ग्रहण कर सकती हैं। अगर जरूरी हो तो इन्हें ग्रहण काल में भी भोजन करने की छूट होती है। जब भी सूर्य ग्रहण समाप्त हो तो उसका शुद्ध बिंब देखकर ही भोजन करना चाहिए। मित्रों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण काल के दौरान पहने हुए कपड़े भी अशुद्ध हो जाते हैं, इसलिए जैसे ही ग्रहण खत्म हो कपड़ों के सहित स्नान कर लेना चाहिए। ध्यान रखें, ग्रहण काल शुरू होते ही स्वयं पर गंगा जल डालकर शुद्धिकरण कर लेना चाहिए। इसके अलावा ध्यान रखें कि ग्रहण के दौरान कभी भी पत्ते, लकड़ी या फूल न तोड़ें। आपको बता दें कि ग्रहण काल में घर से बाहर निकलना नहीं चाहिए। इसके अलावा ग्रहण काल ग्रहण देखने से भी बचना चाहिए। कहते हैं सूर्य ग्रहण और चंद्रग्रहण के समय सूर्य और चंद्र तकलीफ में होते हैं, इसलिए ग्रहण के समय उन्हें देखने से बचना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय संभोग करने, मंजन करने, तेल लगाने और ताला खोलने जैसे कार्यों से बचना चाहिए, अन्यथा इसका दुष्प्रभाव पड़ सकता है और कई तरह के कष्टों को भुगतना पड़ सकता है। मित्रों, मालिश या उबटन लगाने से भी ग्रहण काल के दौरान बचना चाहिए, अन्यथा ऐसा करने से ग्रहण का दुष्प्रभाव पड़ता है और व्यक्ति अगले जन्म में सुअर योनि में उत्पन्न होता है। इसके अलावा ग्रहण काल के दौरान ऐसा कोई भी खाद्य पदार्थ जो शरीर के तापमान को बढ़ा देता है और जिसे पचना शरीर के लिए मुश्किल होता है, उनका ग्रहण के दौरान सेवन नहीं करना चाहिए, वरना डाइजेशन से जुड़ी संबंधित दिक्कतें हो सकती हैं, परेशानी हो सकती हैं। वहीं ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को सुई, कैंची, धारदार चीजों जैसे का उपयोग नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर में ही रहना चाहिए। बाहर की वस्तुओं को न देखें, न ही छुएं। आप कुछ ऐसी जगह जाएं जहां पर सूर्य का प्रभाव, सूर्य की किरणें आप तक न पहुंचे।
गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान ठंडे पानी के बाद स्नान करना चाहिए। ऐसे में उन्हें सूक्ष्म जीवों से किसी भी प्रकार का कोई भी हानि नहीं होती है और बच्चों को भी राहत होता है। मित्रों, आपको बता दें कि आप इस दौरान पूजा उपासना न करें। आप घर में अगर मंदिर है तो आप इसे ढक दें, मंदिर को भी आप उसके कपाट को बंद कर दें। मित्रों, ग्रहण के समाप्ति के बाद आप भोजन करें। ग्रहण में कोई भी शुभ कार्य न करें और ऐसा करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। ग्रहण काल के दौरान सोना भी नहीं चाहिए, इससे सोना वाला व्यक्ति रोगी हो जाता है। इस समय अवधि में भोजन भी न बनाएं। आपको बता दें कि इन सभी कार्यों को करना ग्रहण के दौरान वर्जित होता है। अब आइए आपको बताएं ग्रहण का सही समय कौन सा रहेगा, क्या यह ग्रहण भारत में दिखेगा या नहीं। तो मित्रों, साल 2022 का आखिरी सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर को लगेगा और इस दिन गोवर्धन पूजा भी होगी। यह भारत के साथ साथ विश्व के कई अन्य देशों में भी देखा जाएगा। हालांकि भारत में इसका प्रभाव आंशिक रहेगा। सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर को शाम चार बजकर उनतीस मिनट से शुरू होगा, जो कि शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा, बयालीस मिनट तक रहेगा। साल का दूसरा व आखिरी चंद्र ग्रहण भारत समेत कई अन्य देशों में नजर आएगा। वहीं आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण के दौरान आपको सावधानी रखनी चाहिए और जीवन में आपको इससे जुड़ी कई प्रकार के मुश्किलों से भी छुटकारा मिल सकता है। आप चंद्र ग्रहण के दौरान, सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य के मंत्रों का जाप करें और आप सूर्य स्रोत का पाठ करें तथा भगवान सूर्यदेव को नमस्कार करें। आप हनुमान चालीसा का, दुर्गा चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माता दी, जय श्री राम अवश्य लिखें।